हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं class 8 biology का सेक्शन, चैप्टर है CROP PRODUCTION AND MANAGEMENT। चलिए स्टार्ट करते हैं। CROP PRODUCTION की अगर बात करें तो क्रॉप का मतलब क्या होता है, फिर उसका प्रोडक्शन मैनेजमेंट हमें करना भी है कि क्रॉप के लिए क्या-क्या ज़रूरी है, कौन-कौन सी क्रॉप प्रैक्टिसिंग होगी, कौन-कौन से स्टेप्स हम फॉलो करेंगे, प्रोडक्शन को अच्छा या इंक्रीज़ करने के लिए कौन से स्टेप्स हम फॉलो करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारे पास में क्वेश्चन है कि क्रॉप क्या होता है। तो क्रॉप का बेसिकल मतलब क्या होता है या हम डेफिनेशन कैसे डिफाइन कर सकते हैं क्रॉप को। तो अगर एक बहुत बड़े लार्ज एरिया में या लार्ज स्केल पर हम सिमिलर प्लांट को या सेम टाइप के प्लांट्स को क्या करते हैं, ग्रो करते हैं, सेम काइंड ऑफ प्लांट, तो उसे हम क्या कहते हैं, क्रॉप कहते हैं। फिर इसके प्रोडक्शन के लिए और प्रोटेक्शन के लिए भी हमें क्या मैनेजमेंट करना है, ये हम चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि ये पढ़ ही क्यों रहे हैं हम। तो हम जानते हैं सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को किसकी ज़रूरत होती है, फूड की ज़रूरत होती है। फूड की ज़रूरत क्या होती है, क्यों होती है फूड की ज़रूरत? तो फूड हमारी जो है बेसिक नीड जितनी भी होती है, हमारी बॉडी की जितनी भी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होता है उनके लिए ज़रूरी होता है, हमारी बॉडी की आ, पूरे मैनेजमेंट के लिए ज़रूरी होता है, रिपेयरमेंट के, रिपेयर के लिए और रिप्लेसमेंट के लिए, सबके लिए हम फूड की नीड होती है। तो for the existence of all living organisms हम क्या करते हैं, हमें हमारे लिए फूड ज़रूरी है। फूड हमें ग्रो, डेवलपमेंट, बॉडी रिपेयर ये सबके लिए मिलेगा और ये हमारी बॉडी को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है डिजीज़ से, है ना, और जितने भी है एनर्जी हमें प्रोवाइड करेगा फूड। तो अब आगे चलते हैं हम एग्रीकल्चर पर। किस पर चलते हैं? एग्रीकल्चर पर। तो एग्रीकल्चर का मीन क्या होता है, तो यहाँ पर ये ग्रीक वर्ड है, ठीक है, जिसमें एगर का मतलब होता है लैंड। क्या होता है? लैंड होता है, यानी कि ज़मीन पर। कल्चर यानी होता है कल्टीवेशन। तो अगर हम ज़मीन पर कल्टीवेशन कर रहे हैं तो इसे हम क्या बोलते हैं, एग्रीकल्चर। क्या बोलते हैं? एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर मीन्स लैंड और फील्ड एंड कल्चर मीन्स कल्टीवेशन, यानी कि एक ऐसी साइंस है जिसमें हम क्रॉप्स उगाएंगे या इकोनॉमिक पर्पस के लिए, हमारे एग्जिस्टेंस के लिए हम जो है CROP PRODUCTION करेंगे। साथ के साथ में हम यहाँ पर एनिमल हस्बेंड्री भी पढ़ेंगे कि कुछ जो है फूड सोर्स वो एनिमल से रिलेटेड भी होंगे, तो हम उन्हें भी क्या करेंगे, एनिमल हस्बेंड्री के अंदर पढ़ेंगे।
आगे बात करते हैं, कुछ ब्रांचेज हैं, डिफरेंट ब्रांचेज ऑफ एग्रीकल्चर, सभी के लिए अलग-अलग काम है, सभी का डिवाइडेशन किया हुआ है। तो क्या है एग्रोनॉमी, क्या है एग्रोनॉमी, ये क्या करेगी, production of field crop, crop की बात करेगी, यानी कि जो सॉइल में उगती है जनरली क्रॉप, उन पर ध्यान देगी कौन, एग्रोनॉमी। उसी तरीके से हॉर्टिकल्चर, होर्टस का मतलब होता है गार्डन, होर्टस का मतलब क्या होता है, गार्डन होता है, और कल्चर का मतलब होता है कल्टीवेशन। तो गार्डन वाली जितनी भी क्रॉप है उनके साथ उनकी ग्रोथ के लिए, मैनेजमेंट के लिए डील करना, जैसे कि फ्रूट हो गई, वेजिटेबल्स हो गए या फ्लावरिंग प्लांट हो गए, उनके लिए करना, उसे क्या कहते हैं हम, हॉर्टिकल्चर। उनका कल्टीवेशन करना क्या होता है, हॉर्टिकल्चर। फिर आता है हमारे पास में ओलेरीकल्चर। तो ओलेरीकल्चर का मतलब होता है कि फु-, जो वेजिटेबल्स हैं उनका मैनेजमेंट करना सारा, ठीक है, मार्केटिंग से लेकर, मतलब ग्रो करने से लेकर के मार्केटिंग तक का, ये आता है एग्रीकल्चर, ओलेरीकल्चर। तो ये किसकी ब्रांच है, हॉर्टिकल्चर की ब्रांच है। किसकी ब्रांच है ये, हॉर्टिकल्चर की ब्रांच है, जिसमें हम केवल किस पर ध्यान देंगे, वेजिटेबल पर ध्यान देंगे, ठीक है। बाकी क्योंकि हॉर्टिकल्चर है उसमें तो हम सब पर ध्यान दे रहे हैं, जितने भी गार्डन प्लांट्स हैं, तो ओलेरीकल्चर में केवल हम किस पर ध्यान देंगे, वेजिटेबल्स को ग्रो करने से लेकर के उसकी मार्केटिंग, मैनेजमेंट सभी पर। एक्वा कल्चर, एक्वा मतलब होता है वाटर, तो वाटर बॉडी के अगर अंदर हम किसी भी चीज़ का कल्चर यानी कि कल्टीवेशन कर रहे हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, एग्रीकल्चर, एक्वा कल्चर। क्या बोलेंगे, एक्वा कल्चर बोलेंगे। इसमें सब आ जाता है, लाइक कुछ इंसेक्ट जो होते हैं उन्हें भी हम क्या करते हैं यहाँ पर कल्चर करते हैं। और पिसी कल्चर इसी के अंदर आता है। पिसी कल्चर मतलब फिशेस को पालना, किसको पालना, फिशेस को पालना, उसे हम क्या बोलते हैं, पिसी कल्चर। ये होता है किसको, फिशेस को। फिशेस को दो तरीके से हम कल्चर कर सकते हैं, या तो हम उन्हें क्या करें, कैप्चर, यानी कि या तो हम उन्हें पकड़ करके बेच दें, यानी कि पकड़ के मार्केटिंग करना, या फिर, अ, यूज़ करना, मार्केटिंग के अलावा यूज़ भी कर सकते हैं एज अ फूड। फिर एक हम कर सकते हैं उसमें कैप्चर के अलावा हम करते हैं कल्चर फार्मिंग। क्या करते हैं, कल्चर फार्मिंग, यानी कि हम उन्हें, आ, उनकी पूरी मैनेजमेंट करेंगे, उनका कल्चर करेंगे, उन्हें जो है, आ, वाटर बॉडी के अंदर रखेंगे, बड़ा करेंगे और फिर मार्केटिंग करेंगे। तो ये सारा प्रोसेस आ जाएगा कल्चर फार्मिंग। और अगर केवल पकड़ते हैं वाटर बॉडी से तो उसे बोलते हैं हम कैप्चर फार्मिंग। तो ये हो गई कुछ डिफरेंट ब्रांचेज एग्रीकल्चर की जो अलग-अलग तरीके से डील कर रही है, अलग-अलग प्लांट्स या अलग-अलग, आ, फूड रिसोर्सेज के लिए डील कर रही है। फिर हमारे पास में आता है सोर्सेज ऑफ फूड। क्या आता है, सोर्सेज ऑफ फूड। तो सोर्सेज ऑफ फूड जो होते हैं हमारे पास में दो टाइप के फूड सोर्सेज होंगे। एक तो होंगे प्लांट वाले, कौन से होंगे? प्लांट्स वाले, और एक होंगे एनिमल्स वाले। तो एनिमल्स वाले के लिए हम पढ़ते हैं एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है, और प्लांट्स के लिए हम पढ़ते हैं क्रॉप प्रोटेक्शन या क्रॉप प्रोटेक्शन या प्रोटेक्शन प्रोडक्शन या प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। प्लांट से जैसे हमें क्या मिलते हैं, हमें मिलते हैं सीरियल्स हो गए, पल्सेस हो गए, वेजिटेबल्स हो गए। तो इस तरीके से ये क्या है, फ्रूट्स हो गए। ये सारे पार्ट किसके हो गए हमारे प्लांट के, स्पाइसेस हो गए। तो ये सभी हमारे प्लांट फूड सोर्सेज हैं। एनिमल फूड सोर्सेज की बात करें तो हमारे पास है जैसे मिल्क होता है, हनी, फ्लेश, और हनी हो गया, फ्लेश हो गया, मिल्क हो गया, एग हो गया, ये हम पोल्ट्री में पढ़ते हैं। तो इस तरीके से ये एनिमल क्या है, एनिमल्स के फूड सोर्स हैं जो हमें एनिमल से मिलेंगे और जो प्लांट से मिलेंगे वो ये है। चैप्टर का नाम है crop protection and, uh, production management. तो हम इसमें क्रॉप से रिलेटेड बात करेंगे, यानी कि हम इसमें पढ़ेंगे प्लांट वाले फूड सोर्स। क्या पढ़ेंगे? प्लांट वाले फूड सोर्स। आप प्लांट वाले फूड सोर्स की भी बात करें, फूड सोर्स, तो यहाँ पर हमें प्लांट के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट जो हैं उनसे हमें क्या मिलते हैं, फूड सोर्सेज मिलते हैं। तो इन्हें हमने कुछ कैटेगरी में क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया है। जैसे बात करें सीड की, तो सीड्स, प्लांट का जो सीड वाला पार्ट होता है उससे हमें क्या-क्या मिल सकते हैं, एक तो मिल सकते हैं सीरियल्स, पल्सेस, या हम बोले ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स यानी कि जो नट्स होते हैं, या फिर हम बोल दें जो ऑयल सीड होते हैं, जिनसे हमें क्या मिलता है, ऑयल मिलता है। तो ये सीड वाला पार्ट हो गया जिससे हमें ये मिलते हैं। इसके अलावा फ्रूट वाला पार्ट हो गया, फ्रूट जो फ्लावर, जो फ्लावर की जो ओवरी होती है वो किसमें चेंज होती है, फ्रूट में चेंज होती है। तो ये फ्रूट वाला पार्ट हो गया। फिर हो गया वेजिटेबल्स। अब वेजिटेबल्स जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स से हम यूज़ कर सकते हैं। मे बी वो प्लांट का रूट वाला पार्ट हो सकता है, वो स्टेम वाला पार्ट भी हो सकता है, लीफ वाला पार्ट भी हो सकता है, यानी कि लीफी वेजिटेबल्स भी हो सकती हैं, या फिर इन्फ्लोरेसेंस भी हो सकता है। क्या हो सकता है? इन्फ्लोरेसेंस भी हो सकता है। आगे समझेंगे इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है। और इसके अलावा स्पाइसेस जो होते हैं वो भी हम यूज़ करते हैं। और जो फ्रूट वाला पार्ट वेजिटेबल में यूज़ होगा, जैसे टोमेटो है, प्लांट का वो पार्ट कौन सा है, फ्रूट वाला पार्ट है, लेकिन हम उसे यूज़ कर रहे हैं एज अ वेजिटेबल, ठीक है। इसके अलावा कुछ क्रॉप जो होती है उसका यूज़ हम फोडर की तरह करते हैं, यानी कि चारे की तरह करते हैं, तो फोडर क्रॉप्स हो गई। और कुछ अदर क्रॉप्स हो जाएँगी हमारे पास में, जिसमें लाइक कॉफ़ी आ गया या फिर टोबैको आ गया या पेपर पेपरमिंट आ गया। तो इस तरीके से ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में हमने प्लांट के फूड सोर्स को क्या कर दिया है, डिवाइड कर दिया है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे सीड वाले फूड सोर्स। क्या पढ़ेंगे? सीड वाले फूड सोर्स की बात कर लेते हैं। तो सीड जो होते हैं, सभी प्लांट के सीड एडिबल नहीं होते हैं। प्लांट मतलब सभी सीड को हम खा नहीं सकते हैं। तो जो एडिबल सीड्स होंगे, जो एडिबल सीड्स होंगे, पहले देख लेते हैं नॉन एडिबल सीड कौन है। तो जैसे नॉन एडिबल सीड की अगर बात करें तो एप्पल और चेरी के जो सीड है वो नॉन एडिबल है। क्या है? नॉन एडिबल है। या फिर लेमन की भी बात करें वो भी नॉन एडिबल सीड है, हम नहीं खाते हैं। एडिबल सीड जो होंगे उसमें हमारे आ जाएंगे सीरियल, पल्सेस, ऑयल सीड या नट्स, जो अभी हमने देखा था चार्ट के अंदर। तो सीरियल्स क्या होते हैं? सीरियल्स, सीरियल्स जो होते हैं ये एनर्जी का रिच सोर्स होते हैं। किसका? एनर्जी का। एनर्जी मतलब कार्बोहाइड्रेट। तो इनमें सबसे ज़्यादा अमाउंट में कौन प्रेजेंट होगा? कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होगा। जो एनर्जी वाला कंटेंट है वो किसमें होगा? सीरियल में होगा। फूड चैप्टर के अंदर भी हम इनको पढ़ते हैं। वहीं पर पल्सेस जो होंगी ये प्रोटीन का रिच सोर्स होंगी। किसका होंगी? प्रोटीन का रिच सोर्स होंगी। ड्राई फ्रूट जो होंगे ये ऑयल का, फैटी एसिड का होंगे। और ऑयल सीड ये भी ड्राई फ्रूट में प्रोटीन भी होगा और इसमें क्या होगा? Oil and fatty acid present होगा। तो इस तरीके से हमारे डिफरेंट डिफरेंट फूड सोर्सेज हैं जो सीड वाला पार्ट हम यूज़ कर रहे हैं। तो सीड में अगर बात करें सीरियल्स की, जैसे wheat, rice, maize, barley, sorghum, ये सभी हम इनका यूज़ करते हैं सीरियल की तरह। पल्सेस की अगर बात करें तो ये प्रोटीन का सोर्स होते हैं। किसका सोर्स होते हैं? प्रोटीन का मोस्ट सोर्स होते हैं। मोस्टली मतलब मेजोरिटी में इनके पास क्या है? प्रोटीन प्रेजेंट प्रेजेंट है। अगर बात करें ग्राम है, जो चना होता है, ठीक है, चना, पी यानी कि मटर, ब्लैक ग्राम यानी कि उड़द, ग्रीन ग्राम यानी कि मूंग, पिजन पी यानी कि अरहर, काउ पी, लोबिया, लेंटिल यानी कि मसूर। तो ये डिफरेंट डिफरेंट दाल है, दालें हैं जिनको हम यूज करते हैं, ठीक है, पल्सेस। आगे चलते हैं। हाँ, ऑयल सीड क्रॉप यानी कि जिनसे हमें डायरेक्टली क्या मिल रहा है? ऑयल मिल रहा है। तो जैसे कॉटन सीड है, नाइगर है, सनफ्लावर, सोयाबीन है, या फिर फ्लैक्स सीड है, रेप सीड है, ग्राउंड नट्स है, सीसम, मस्टर्ड, सनफ्लावर और ओलिव। ये डिफरेंट डिफरेंट हमारे ऑयल सीड है जिनसे हमें ऑयल मिलेगा। नट्स यानी कि ड्राई फ्रूट जैसे कि काजू बादाम हो गया, केशु, आलमंड्स, ठीक है, हाँ, या फिर वॉलनट्स हो गए। तो इस तरीके से हम इनका यूज़ करते हैं ड्राई फ्रूट्स की तरह। किसके तरह यूज़ करते हैं? ड्राई फ्रूट्स की तरह। ये हमारे कुछ एग्जाम्पल है जिसमें ये हो गए हमारे सीरियल्स, है ना, और ये हो गए हमारे पल्सेस। ये रेड किडनी बीन्स होती है। रेड किडनी बीन्स का मतलब होता है राजमा। क्या होता है? राजमा होती है।
आगे चले तो फ्रूट, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि फ्रूट वाला पार्ट भी होगा, तो फ्रूट वाला पार्ट बनता किससे है, तो फ्लावर का जो ओवेरी होता है, फ्लावर का कौन सा पार्ट होता है, ओवरी जो होता है वो किसमें चेंज हो जाता है, फ्रूट में चेंज हो जाता है। तो फ्रूट वाला पार्ट, तो ये किसका सोर्स होते हैं, इनमें सभी मिलेंगे, विटामिन्स भी मिलेंगे, मिनरल्स, रफेज, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट, जितने भी कंपोनेंट है फूड के वो सारे फ्रूट में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए हमें डेली में एक फ्रूट तो कंज्यूम करना चाहिए, ऐसा कहा भी जाता है, ठीक है। Apple, orange, mango, banana, pineapple, ये सारे क्या हैं, फ्रूट्स हैं। वेजिटेबल की बात करें तो वेजिटेबल्स में क्या होते हैं, ये एडिबल पार्ट होगा हर्बेशियस प्लांट का, कोई सा भी पार्ट हो सकता है, ठीक है। इसको या तो हम रो करके खा, रो फॉर्म में खाते हैं या इसको हम कुक करके खाएंगे। क्या है, एक तो रूट वाला पार्ट है, रूट यानी कि जिसका रूट ही खा रहे हैं हम, तो जैसे कैरेट है, radish, turnip, sweet potato, beetroot, ये सारे रूट वाला जो पार्ट है प्लांट का उसी का यूज किया जाता है। स्टेम, स्टेम जो होता है जैसे मस्टर्ड का स्टेम डायरेक्टली यूज कर लिया, बेम्बू, बनाना, एस्पेरेगस का। बट ये जो मॉडिफाइड स्टेम है, अगर बात करूं मॉडिफाइड स्टेम की, तो मॉडिफाइड स्टेम जो है इसका मतलब होता है कि स्टेम जो होता है वो अंडरग्राउंड जा करके क्या हो जाएगा, मॉडिफाइड हो जाएगा, और मॉडिफाइड होकर के उसका हम यूज करते हैं, ठीक है। तो पोटैटो जो होता है ये कौन सा मॉडिफिकेशन है, ट्यूबर। कौन सा मॉडिफिकेशन है, ट्यूबर होता है। अनियन और गार्लिक ये होता है बल्ब, इनका स्पेसिफिक नाम होता है अंडरग्राउंड मॉडिफिकेशन का बल्ब। जिंजर जो होता है राइजोम होता है, क्या होता है, राइजोम होता है। इसके अलावा जो अरबी आती है कोलोकेशिया, है ना, कोलोकेशिया किस में आ जाएगी, कॉर्म में, किस में आ जाएगी, कॉर्म में आ जाएगी। तो ये प्लांट का कौन सा पार्ट होते हैं, स्टेम होते हैं। तो जैसे ये पोटैटो है, ठीक है, और ये जिंजर है, अनियन, गार्लिक, तो ये कौन सा पार्ट हो गया स्टेम का, मोडी अंडरग्राउंड प्लांट का कौन सा पार्ट है, स्टेम है, और ये है क्या, अंडरग्राउंड स्टेम, ठीक है, अंडरग्राउंड मॉडिफाइड अंडरग्राउंड स्टेम। ये फूड स्टोर कर लेते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट शेप के प्रेजेंट होंगे। देखो इसमें ये प्रेजेंट होते हैं ना नोड्स, इंटर नोड्स, तो ये क्या हो गए, स्टेम है। ये क्या है, स्टेम है। रूट में नहीं होती है नोड्स एंड इंटर नोड्स, ये किसमें प्रेजेंट होती है, स्टेम में प्रेजेंट होती है। तो हम पता कर सकते हैं ये क्या है, स्टेम है। आगे चलते हैं, लीफी वेजिटेबल, जैसे कि पालक हो गया, मेथी हो गया, है ना, बहुत सारे साग, बथुआ का साग, तो ये सारे जो होते हैं ये लीफी वेजिटेबल्स हो गए, करी लीव्स हो गई। इसके अलावा इन्फ्लोरेसेंस का मतलब क्या होता है, इन्फ्लोरेसेंस का मतलब होता है जैसे लीव्स एक्सिस पर प्रेजेंट है प्लांट के, है ना, ये कोई प्लांट है, इस प्लांट की ये इस तरीके से लीव्स प्रेजेंट है, तो ये भी एक अरेंजमेंट है लीव्स का। अगर इसी तरीके का अरेंजमेंट जो फ्लावर का होता है, है ना, तो फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट होता है फ्लोरल एक्सिस पर, उसी को हम क्या बोलते हैं, इन्फ्लोरेसेंस। क्या बोलते हैं, इन्फ्लोरेसेंस। और इन्फ्लोरेसेंस का बहुत सारा पार्ट हम यूज करते हैं, जैसे ब्रोकली है और कॉलीफ्लावर है, ये क्या है, इन्फ्लोरेसेंस वेजिटेबल्स है। इसके अलावा डायरेक्टली अगर फ्लावर की बात करें, इंडिविजुअली एक फ्लावर की बात करें तो बनाना है ना, फेनल, गॉड्स एंड सेफ्रॉन, इनका यूज किया जाता है एज अ वेजिटेबल, ठीक है। फ्रूट वेजिटेबल यानी कि वही वाला जो फ्लावर से बना है, है ना, फ्लावर का जो ओवरी है वो चेंज हो गया फ्रूट में, तो फ्रूट वेजिटेबल की तरह हम किस किस का यूज़ करते हैं, तो जितने भी होते हैं जिनके अंदर सीड मिलते हैं जनरली, वो क्या होते हैं, फ्रूट वेजिटेबल। क्या फ्रूट, जैसे टमाटर, टमाटो हो गया, टोमेटो हो गया, पंपकिन हो गया, ब्रिंजल हो गया, जैक फ्रूट हो गया, और ये जितनी भी गॉड होती हैं, ठीक है, ये हो गई, क्लस्टर बीन हो गई, कुकुम्बर हो गया, लेडीज फिंगर हो गया, ठीक। तो ये सारे क्या होते हैं, फ्रूट वाले वेजिटेबल होते हैं। फिर स्पाइसेस की बात करें तो स्पाइसेस कोई भी पार्ट हो सकता है प्लांट का, रूट, स्टेम, लीफ, है ना, ये सारे पार्ट हो सकते हैं प्लांट के। सीड का भी यूज़ कर सकते हैं हम। तो जैसे स्पाइसेस में चिली, चिली हो गया, टर्मरिक हो गया, ब्लैक पेपर हो गया, क्यूमिन और फेनुग्रीक, ये सारे, जीरा है ना, जीरा, सौंफ, ये राई, ये सारा हम इनका यूज़ करते हैं स्पाइसेस की तरह। फोडर क्रॉप की बात करें तो फोडर यानी कि जो चारे की तरह यूज़ की जाती है जानवरों के लिए, जैसे बरसी में ओट है, सुडान ग्रास होती है और सोरगम होती है, इनका यूज़ हम चारे के लिए, चारे की तरह करते हैं कैटल्स के लिए, ठीक है। अदर क्रॉप्स में मैंने जैसा कि आपको बताया था, या तो ये फाइबर वाली हो सकती है जैसे कॉटन है, टबेको हो गई, टी, कॉफ़ी, चॉकलेट, ठीक है, या पेपरमेंट हो गई, तो ये सारी क्या हो गई हैं हमारी अदर क्रॉप्स हो गई हैं, ठीक है। Thank you.